जिंदगी भर की कमाई लोकतंत्र में उनकी आस्था को लुटा दिए। वह व्यक्ति का नाम है ललन बाबू। और ललन बाबू को आज उन्हीं के कैबिनेट के मिनिस्टर, मुख्यमंत्री के चहेते अशोक चौधरी जी जिस तरह से बेइज्जत और अपमानित किए हैं, वो बिलबिलाए हुए हैं। उनको पूछ नहीं रहा है, लेकिन वो उपदेश देते जा रहे हैं कि भाजपा के तरफ थूकना नहीं है। अरे भाजपा के लीडर सूरज के समान चमक रहा है और सूरज को जो थूकता है वह थूक उसी के चेहरे पर गिरता है। आपके कारण आज आपका समाज भी लज्जित है और बिहार भी लज्जित है। विद्यालय में भवन बनाने के लिए पैसा नहीं है। शिक्षा विभाग का अधिकतर भवन जर्जर है, लेकिन भवन विभाग के माध्यम से हजारों करोड़ रुपया संग्रहालय से लेकर के नए नए टावर और नए नए भवन बनाने में खुल करके प्राकलन घोटाला कर करके हजारों करोड़ खर्च कर रही है ये सरकार। और नेता प्रतिपक्ष के नाते मैं जवाब चाहता हूं कि आज विद्यालय के अंदर भवन क्यों नहीं बन रहा? आप पैसे का भवन निर्माण विभाग से इतने रुपये दूसरे दूसरे मद में खर्च कर रहे हैं जिसकी आवश्यकता नहीं है। हमारे बच्चे को बैठने का जगह नहीं, पढ़ने का बेंच डेस्क नहीं, शौचालय नहीं, पेयजल की व्यवस्था नहीं। शिक्षा विभाग को तहस नहस करने के लिए आप लोगों ने जो प्लानिंग किया है शिक्षा विभाग को, हम जब भी दौरा करेंगे भारतीय जनता पार्टी प्राथमिकता में लेगी और हर प्रखंड के अंदर शिक्षा विभाग के खामी को उजागर करके ये सरकार को विवश करेगी और बिहार की जनता को, जो हर जाति के लोग उस सरकारी विद्यालय में पढ़ने जाते हैं, गरीब का बेटा, उसको अगर जो ये सरकार सुविधा नहीं देती है, इस सरकार का बहिष्कार करे, शिक्षा को सुधारे, या तो गद्दी छोड़े, नहीं तो शिक्षा में सुधार करे। ये अभियान हम लोग चलाएंगे। रहे हैं उप मुख्यमंत्री के विधानसभा क्षेत्र और बिदुपुर में जो निर्दोष फैक्ट्री में काम करने वाले का हत्या हुआ है, और उस अभियान का भी श्री गणेश वहां के लोगों से ही करेंगे कि विद्यालय में सुधार हो, विद्यालय में भवन हो, विद्यालय में शिक्षक हो, शौचालय हो, पेयजल हो, बेंच डेस्क हो, प्रयोगशाला हो, पुस्तकालय हो। अगर जो एक विद्यालय एक शिक्षा को आप नहीं सुधार सकते तो सत्ता में रहने का, कुर्सी पर बैठने का कोई नैतिक अधिकार नहीं है और इनको कुर्सी से उतारने तक ये आंदोलन अभियान हम लोग चलाएंगे।